कि खाने के बाद कुछ मीठा हो जाए तो यह हम भारतियों का फेवरिट डालोग है और बिना मीठा खाए तो हमारा खाना हजम होता है नहीं है चोकलेट हो मिठाई हो आईस्क्रीम हो यह सब खाना बनता है लेकिन अगर यह सब चीजे आपको एक थाली में मिल जाए तो बाती क्या है तो आज खाओ गली में मैं आपको लेके चल रही हूँ काफे हॉकर्स में जहां मैं आपको टेस्ट कराऊंगी वाफल्स तो चलिए मेरे खाओ गली में इस बार हम आपको ले चल रहे हैं कनोट प्लेस के कैफे हॉकर्स में और यहां की स्पेशलिटी है इनके यमी वैफल्स तो आज मिठास के दिवानों के लिए ना ही हम सिर्फ वाफल्स चखेंगे बल्कि आपको ये भी बताएंगे कि वाफल्स बनते कैसे हैं वाफल्स की वराइटी मिलेगी चॉकलेट, न्यूटेला, ओरियो, ब्लूबेरी, बेल्जियम, फ्रूट, जेली, स्टॉबेरी और बनाना जैसे कई डिलिशेस वाफल्स आप इन्जॉई कर सकते हैं मेरे मुँ में पानी अभी साने लगया और मैं इंतजार नहीं कर पा रही हूं कि कब मुझे चॉकलेट न्यूटेला वेफल मिले खाने को प्राइस भी बहुत रीजनेबल है 159 रुपीज में सिंगल वाफल तो 259 में आप डबल वाफल खा सकते हैं तो ये तयार हो चुका है न्यूटेला लवर वाफल लेकिन हमारी चटोरी जबान इतने पर ही नहीं रुकी तो आप हमने बनवाया है ओरियो वाफल भी ये तो बहुत ही अच्छा था मतलब मैं जब ही आती हूँ वाफल इस मैं बैस पेकियार इसमें ओरियों का इतना अच्छा टेस्ट आ रहा है इतना जादा बिस्कित्स पेशली मूमें आ रहा है और वह आइस क्रीम के साथ तो बहुत ही टेस्टी लग रहा है तो मुझे तो बहुत पसंद आए और अगर आपको भी वाफल्स काने है तो काफे होकर सीपी में ज़रूरा इसके साथ ही ऐसा नहीं कि आपको से वाफल से हाप मिलेगा यहां कि स्पेशली वाफल्स है लिकिन इसके अलावा पीजा पास्ता सब बहुत ही नहीं है आपको जरूर टेस्करना कि मुई पानी है तो